गुड मॉर्निंग तो फिर सावी फिर से हम लोग हाजी रहें बहुत अच्छे प्रस्णों का सेट ले करके इतना बढ़ी है प्रस्ण कि बस हर किसी का दिल खुस हो जाए कि भाई ऐसे प्रस्ण जो है वह आते कहां से हैं तो ऐसे प्रस्ण जो हैं इनको हम लोग लेंगे फांडिशन क्लासेस आपके बहुत फायदे की है और मैं सभी को बोलूँगा कि रेगुलर रहिए लगातार रहिए कभी भी जो है ना आराम मत किजिए होली के दिन भी पढ़िए तो मेरी जो अफलाइन क्लासेस है ना उसको मैं चाहता हूं कई बंद ही ना हो हमेशा रहे हो सारे इससे पहले जो दस और क्लासेस हो चुकी है उसको भी देखिए जिसे मेरी कुछ बाते अगर आपको लगे रिपीटिशन में मेरी बाते बकवास लगेगी तो बस उसको स्कीप कर दिजिए इसकीप करके जो काम की चीज़ है उसको देखिए चलिए तो हम लोग सुरू क है उसका कितना प्रतिशत भाग जो है हाइड्रोजन का होता है हम लोग जानते हैं कि नावकिय सनलेयन होती है सूरज में यानि निकुलियर फ्यूजन वहां से उड़ जा मिलती है सूरज को कितना प्रतिशत होता है तो यह होता है सत्तर प्रतिशत कितना प्रतिशत सत्तर प् कि नियुक्ति की विवस्था करता है तो यह करता है तो यह करता है सर्वोच नियाले में कहां आगे देखते हैं बरतन बनाने में प्रयुक्त जर्मन सिल्वर किसका मिश्रन है बताइए जर्मन सिल्वर में क्या क्या चीज होता है जर्मन सिल्वर में क्या क्या चीज होता है कापर जिंक और निकेल क्या होता है कापर जिंक और निकेल कापर सी यू प्लस जिंक जेडन प्ल इलाहबाद की संधी किस वर्स होई थी देखिए इलाहबाद की संधी किसके किसके बीच में होई थी और कब होई थी ये दोनों जानना जरूरी है इलाहबाद की संधी जो हुई थी कब होई थी और उसका क्या प्रभाव पड़ा हमारे ब्रिटिस रूल के उपर में ये जानना जरूरी है तो इलाहबाद की संधी जो है एक ऐसी संधी है जिसके बारे में हर किसी को अच्छे से जानना चाहिए हुई थी 12 अगस्त 1756 को हुई थी 12 अगस्त 1756 को हुई थी इलाहबाद की संधी थोड़ा था डीटियल से भी इसको जरूर जानियेगा इलाहबाद की संधी को अगला देखते हैं भारत में चलित नयाले का विचार किसकी देन है बहुत अच्छा प्रस्न है लेकिन इसमें हमें से मेरा कनिफ्यूजन रहता है कि किसका देन है कई जगा पे भगवती भी लिख अब एक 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 जाम था बहुत पहले मैंने देखा था उससे मेंने इनका फूल फॉर्म पूछ लिया गया था तो एपी जे का फूल फॉर्म क्या है अबुल पकिरी जलालुदीन अबुल कलाम यह उनका पूरा नाम है अबुल पकिरी जलालुदीन अबुल कलाम अब दे आधिर सी बात है, बिहार में जोतों का काड़ बहुत चोटा है। ज्यादा तर बड़े-बड़े खेत मिलेंगे राजस्थान में। खुब बड़े खेत मिलेंगे राजस्थान में, जादर तर उतनी उपजाओ जमीन है नहीं ना, तो बड़े खेत है, अलग इसुग है उसका, अंतरास्टी एकोप्रेटन संस्था का मुख्याले कहां इस्थित है, बहुत अच्छा प्रस्ण है, अंतरास्टी एकोप्रेटन सं अब दिखिए, वर्ष 1976 इसवी तक आईडी बिगाई किस बेंग का अनुसंगी बेंग था ? बड़ अच्छा प्रस्ण है, किस बेंग का सटा हुआ तक, एक बीग का सटा हुआ धा ? ठेक है, अईडी बिआई, किस एसाद सटा हुआ था ? किस बेंग के साथ आद कढ़िया या यह कोई ही जो है बैंकों का बैंक बना करके सारी कहानी जो है वो बदल दी गई तो यह आठवा नंबर का कोश्चन है और यह बहुत अच्छा कोश्चन है ठीक है इतना बढ़िया कोश्चन है कि समझे जो बस एक्जामिनेशन में इस तरह के प्रशन एकदम से पूछे जाते हैं रजीत सिंग का उत्राधिकारी कौन था रजीत सिंग एक आँख वाले बादसा क्या बोला था उन्होंने कि इस वर ने मेरी एक आँख लेली ताकि वो चाहते थे कि मैं सभी धर्मों को एक ही नजर से देख हूँ एक नजर वाले बादसा थे और बहुत प्रभावसाली व्यक्तित तो था बहुत अच्छे व्यक्तित थे वो रजीत सिंग रजीत सिंग का उत्राधिकारी कौन था एकदम से बताईएगा ऑप्सन में दिलेप सिंग जरूर है ठीक है तो देखिए इनका जो उत्राधि सिंग का ये था खड़क सिंग के खड़कने से खड़कती है खिरकिया तो वही खड़क सिंग है खड़क सिंग इनके उत्राधिकारी थे कौन थे खड़क सिंग भारत सरकार ने देश की किस नदी को राश्टिय नदी घोसित किया है जाहिड सी बात है राश्टिय नदी तो उमीद है कि सब लोग को दिख रहा होगा, यहां तक किसी को दिखत नहीं है, अब देखिए, पस्मीना उन किस जन्तु से प्राप्त किया जाता है, बकडी से, कहां की बकडी है, कस्मीरी बकडी है, बकडी कहां की, कस्मीरी, कस्मीरी बकडी, ठीक है, हो गया, कस्मीरी बकडी स कौन सा पस्मिना उल भारत के सरोच नयाले के काड़े वाहक मुख्य नयाधिस की नियुक्ति कौन करता है काड़े वाहक मुख्य नयाधिस की नियुक्ति कौन करता है कहां पड़ा गए हम भारत के सरोच नयाले के काड़े वाहक मुख्य नयाधिस की नियुक्ति कौन करता है ब कौन करता है नियुक्ति तो देखिए यह जो करता है ना यह करता है रास्ट्रपती ठीक है रास्ट्रपती करता है यह ठीक है नियुक्ति पत्र पे चुकि उसके हास्ताक्षर होते हैं इसलिए हम लोग ऐसा मान के चलते हैं कि उसकी नियुक्ति वही करता है भारत के सरव चन्य प्रस्णों में कोई दिक्कत, कोई समस्या, किसी व्यक्ति को आ रही हो, चलिए हम लोग आगे देखते हैं, प्रस्मीना उनकिस जंतु से प्राप्त किया जाता है, ये हो गया था, भारत के सर्चनयाले के कारवाय के मुक्रियाद, इसकी नियुक्ति कौन करता है, लिफाफी प आ संजक बल के कारण, ठीक है, किस क्लास में पढ़ते हैं हम लोग, सातवी आठवी में, सातवी आठवी में ये सब चीज पढ़ते हैं, तो क्यों नी पढ़ते हो भाई, सातवी आठवी डंग से, किसने मना किया है सातवी आठवी डंग से पढ़ने के लिए, ठीक है, तो हम अगल सिkkh यूद्ध और दोती अंगल सिkkh यूद्ध के समय में कौन पंजाब कसा सकता भई बहुत कॉमन है कोही नूर हीरा छीनलिया था उसे राणी ने ठेक है बदा जुल्म किया था क्या नाम था उसका राजा दिलीप सिंग क्या नाम था दिलीप सिंग बाद में लंदन में बस गए वो कहानी बदल गई पूरी की पूरी ठीक है दिलीप सिंग ठीक है अब मैं राजा बनना सिखा हूँगा कि राजा बनते कैसे हैं आगे देखते हैं पाकिस्तान की पुर परधान मंत्री बेनजिर भूटो की हत्या कहा हुई थी यह बहुत पुराना प्रस्न है यह नहीं पूछा जाएगा इस प्रस्न को काट देंगे लेकिन मुझे याद है अभी भी रावल पिंडी में हुई थी उनकी हत्या ठीक है रावल पिंडी में हुई थी लेकिन इस प्रस्न को रिमूब कर सकते है क्योंकि यह अब प और अभी भी रिपीट करेगा, कभी भी, ठीक है, कोची का जिरुवा नगर कौन सा है, यह है एरना कुलम, किसे मानवाद का संस्थापक माना जाता है, मानवाद का संस्थापक किसे माना जाता है, तो यह मानते हैं, हम लोग पेट्रॉक को, मानवाद, मानवाद का संस्थापक कौन था यह था पेट्रॉक मानावाद के सांस्था पक पेट्रॉक को क्या नाम था उसका यह था पेट्रॉक गदम याद रहना है यह सब चीज है ना बार-बार पूछा जाता है और एक्जाम में देखने को मिलेगा बिहार पुलिस सिपाही दीस दैट वगरा फ्लाना डिम का सब में अगर इसको फिक्स माने तो बावंद समलो साथ एक परसेंट रहा है यह तो यह जो है ना इसको एक बार गूगल कर लेना है गूगल कर लेना है एक बार और मुझे भी बताना है ओल डेटा है तो इसको कमेंट बॉक्स में नीचे में डाल देना है इसको 15 अगस्तिश्तिश् cris यानि जिस समय भारत को अजादी मिली उस समय कॉंग्रेस के अध्यक्स कौन थे जे भी कृपलानी थे जे भी कृपलानी थे ठेक है इसा भूलने का नहीं है एकदम याद रखने का चीज है आगे देखते हैं सूचना का अधिकार कानून किस वर्स लग हुआ सूचना का अधिकार तो 2005 में नाम ही है इसका RTI Act 2005 ठीक है यह 20 कोश्चन का सेट है देखने में भले 20 कोश्चन लगता है लेकिन यह अस्थाई है हमेशा के लिए रह जाता है ठीक है यह क्या है एकदम अस्थ रिपीट कर सकते हैं सीख सकते हैं तो यही तो हमारी जो है खासियत है हम लोगों की खासियत है कि हम लोग जो है वो चीजों को अराम से रिटेन करके रख सकते हैं चीजों को याद करके रख सकते हैं हमेशा के लिए तो तकनीक का इस्तमाल करना है अच्छे तरीके से करना है और इस हिसाब से और भी क्लासस में रेगुलर वे में लाता रहूंगा लगतार ले करके रहूंगा और जो लोग मेरे से मिलना चाहे सब के लिए मैं अबलेबल हूँ फोन पे कम बात हो पाती है अबलेबल नहीं हूँ लेकिन जो लोग मिलना चाहते हैं सब के लिए मैं अबले पर जितने लोग हैं, वो मेरे से बहुत सारी चीजों की चर्चा करते हैं, मैं उनकी सारी समस्ष्याओं को सुनता हूँ, बहुत अध्यान करता हूँ और अध्यापन करता हूँ और यही मेरी एक कॉमन से दिन चड़िया है कि मैंने जितना सीखा है एडवांस जगोर से उन सब चीजों को मैं एकदम ग्रास रूट लेवल पे जाओं ये खुद की साटिस्फेक्शन के लिए ये चीज है मेरा खेर अभी तो बहुत मुश्किले हैं खुद का खर्चे निकालना मुश्किल है लेकिन जैसे मास और वॉलिम्स ज्यादा लोग आएंगे जुडेंगे उस तरीके से बहुत सारी समस्याओं का उनका भी समाधान होगा और बहुत सारे रिवेनी जेशन का इसू है वो भी जो है खतम हो जाएगा तो चलिए हम लोग मिलते रहेंगे लगातार ही और अपना कुणबा हम लोग अपनी इसी तरह से बढ़ाते रहेंगे आप सभी का धन्यवाद